आप सभी को मेरा राधे राधे दोस्तों इसके पिछले वीडियो में हम माता रानी का लहंगा बतला चुके हैं और चोली भी बतला चुके हैं आज हम इस पे बतलाएंगे आप लोगों को काना जिगाने कृष्ण भगवान का कूर्टा और माता रानी का दुपट्टा और तो चलिए ज्यादा वीडियो को लंबा ना करते हुए मात्र इस पे हम आज जानेंगे कुर्टा जुगल सरकार में पांच इंच के जुगल सरकार में कुर्टा जानेंगे माता रानी का दुपटा जानेंगे और पटका जानेंगे यह कुर्टा आज हम जानेंगे कैसे बनाया जाता है बहुत ही सरल है यह कुर्टा बनाना चोली इसका बना ले चोली का लिंक के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे इसके बाद यह कुर्टा का यह चीज आपको बतलाएंगे बहुत ही सरल है इसका लंबाई आप देख यह हम बनाना सुरू करेंगे इसका जो पहला लाइन बनाएंगे उस पर हम सबसे पहले तीन चेन ले लिए तीन चेन लेने के बाद एक डबल क्रोशिया इस तरीके से बना लेंगे बन गया, अब एक चेन ले लेंगे और एक बीच करते हुए अगले चेन पर हुक को डालेंगे और यह एक डबल क्रोशिया हो गया अब एक चेन लेंगे फिर से इसे स्थान पर एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे अब फिर से एक चेन बीच करेंगे और अगली चेन पर हुक को डालेंगे और एक डबल क्रोशिया, एक चेन, एक डबल क्रोशिया फिर से तो बस इसी तरह से इस लैन को हम कम्प्लिट कर लेंगे बहुत ही आसान है ये बनाना ये आप लोगों के डिमांड पे हम पांच इंच में बना रहे हैं वरना इसे हम नौ इंच में बना चुके हैं और भी इसे हम बड़ा साइज, छोटा साइज में बना चुके हैं इस ट्रेस को ये सिर्फ आप लोगों का डिमांड था कि पांच इंच के भी जुगल सरकार का बताएं इस लैन को हम इसी ढंग से कम्प्लिट कर लेंगे इसमे मादर आपको उन लगता है 75 ग्राम से 100 ग्राम ज्यादा इस पे उन नहीं लगता है अगर आप बनाना चाहती हैं तो दोनों कलर मिला कर आप बना सकती हैं 100 ग्राम ले आएंगी काफी रहेगा अब यहाँ पे हम बौडर के रूप में इस पे 2 डवल क्रोश्या यहाँ पे देंगे फिर 1, 2, 3 तीन चेन ले लेंगे प्लट लेंगे इसे तीन चेन लेने के बाद प्लट लीए अब देखिए अब हम जो यहाँ पे बनाए हैं ये आपको एक लाइन दो लाइन और ये तीसरा में तो हम यहाँ छे बार करते हुए से बंद किये हुए हैं तो यह देखिए हम किस तरह से बनाए हुए हैं, थोड़ा सा भी अगर आप फरक करेंगी तो आपका साइज में यहां पर अंतर आ जाएगा, तो यहाँ जो हम तीन चेन लिए हुए थें, दो चेन ले लेंगे, देखिए इस तरह से दो चेन, दो चेन के बाद यह हुक पे डाल और तीन का एक करेंगे, देखिए यह हम तीन का एक करेंगे, फिर से बल लेंगे, बल लेने के बाद इस अस्थान पे हुक को डालेंगे, इस अस्थान पे हुक को डालेंगे और तीन का एक करेंगे, फिर से बल लेंगे, तीन का एक करेंगे, एक चेन, फिर से बल लेंगे, इसी इस्थान पे देखिए हम डाल रहे हैं, इसी इस्थान पे, फिर से तीन का एक करेंगे, फिर से तीन का एक करेंगे, इस तरीके से, हम यहाँ पर डवल करोसिया नहीं बनाए हुए हैं, फिर से एक बार देखें, देखिए, यह हो गया, तीन का एक, फिर से बल लेंगे, इ इनका एक करेंगे, एक चेन ले लेंगे, तो जो हम double crochet बनाते हैं, यहाँ पर double crochet बनाते हैं, वो double crochet ना बनाके, कितना इसे 3 का एक करते हुए, इसे हम complete किये हुए हैं, तो इस laying को बस इसी तरह से बुन लेंगे, और जो हमारा अगला lying रहेगा, देखिए अगला लाइन यानि ये लाइन जो रहेगा इस पे भी हम इसी तरह बूनेंगे जैसा तीन कायक बतलाएं इसी तरह डबल कुरोसिया नहीं बूनेंगे बनना आपका ये लंबाई कुछ ज्यादा हो जाएगा और डिजाइन सामने उभर कर नहीं आएगा तो इसलिए ह सिर्फ देंगे एक ऑर एक के दो अब इस कलर से में देना है तो इस कलर कुपर ले आएंगे डिखिए इस ठक से और एक और एक दो दो षिण ले दिए देखिए यहाँ पे हम ये बना अकर कंप्लिट के दो लाइन में अब इसे पलट लेंगे पलटने के बाद हमें क्या करना है यह यहां पे लेंगे सबसे पहले तो यहां पे लेंगे और एक बार तीन का एक करेंगे फिर दूसरा बार में भी यहां लेंगे तीन का एक करेंगे अब एक चेन ले लेंगे एक चेन लेने के बाद यहाँ पर हुप को डालेंगे देखे यहाँ पर हुप को डालेंगे और इस तरह से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे बार हम यहाँ पर बनाएं फिर यहाँ हुप को डालेंगे बीचों बीच में और छे बार फिर से बना लेंगे एक, तो, तीन, चार, पांच, और यह रहाँ छे, तो देखिए यह छे बनाते हुए हम इस लाइन को पुरा यहाँ कम्प्लिट कर लेंगे और इसके बाद यह तुम कम्प्लिट कर लेंगे, इसके बाद का लाष्ट लाइन हम आप लोगों को यहाँ पर बतलाते हैं देखिए, लाष्ट लाइन हम किस तरह से बूने हुए है, यहाँ इसे उठा कर लाएंगे, इसे यहाँ लाएंगे और सबसे पहले तो इसमें hook को डालेंगे और यह तीन का एक स्थंक से करेंगे चोटा बल लेते हुए देखेए विल्कुल छोटा यह इस तरह से करेंगे फिर यहाँ पे इस्तरह से और फिर पर्तेक चेन पे पर तेक चेन पे hook को डालते हुए इसका हम outline पूनकर complete कर लेंगे देखिए इस ठंग से जैसा कि आपको ये पुर्षाट में है देखिए और ये कर लेने के बाद आप एक डोरी बनाएं डोरी बनाकर और देखिए यहाँ पर डोरी हम इस तरीके से डाले हुए दोरी डाले बाह ये जो बाह हम बता हुए है चोली अगर आप बनाएगे तो पुरा complete कर लिजेगा इसके बाद इसे हम पुरा outline देकर complete कर लेंगे ये जो हम यहाँ तीन का एक बना रहे हैं इसे ही बनाते हुए लाएंगे यहां से यहां तक यहां से यहां तक पूरी गुलाई में complete करेंगे और यहां पे भी outline में बता चुके हैं तो यह complete होगया अब हम चलिए दुपट्टा बनाते हैं पिर अब चलिए अब हम इनका ये चुनरी बनाएंगे तो देखिए चुनरी किस तरह से बनेगा इसके लिए हम 43 चेन ले लेंगे यहाँ पर हम 43 चेन ले रखें और बल लेंगे एक दो तीन तीन चेन छोड़कर चौथा चेन पर हुप को डालेंगे पर देख एक चेन से एक डबल क्रोशिया बनाते हुए एक लाइन हम कम्प्लिट कर लेंगे इस तरह से देखिए हम इसे एक लाइन बुनकर कम्प्लिट कर लिए अब अगली लाइन बुनने के लिए एक दो तीन तीन चेन ले लेंगे पलट लेंगे पलटने के बाद इस पे हुक को डालेंगे और एक डबल कुरूशिया तयार करेंगे अब देखे एक दो तीन देखे यहाँ पे हम तीन चेन छोड़ कर बनाए हैं तो यहाँ भी ठीक उसी तरह से बनाएंगे एक, दो, तीन, तीन छोड़कर चौथा चेन पे हुक को डालेंगे और छोटा सा देखिए तीन का एक करेंगे हम डबल क्रोसिया हमें नहीं बनाना है फिर से एक चेन लेंगे और फिर से दो बार तीन का एक करेंगे एक और ये रहा दो, ये हो गया अब फिर से बल लेंगे एक, दो, तीन, चौथा चेन पे हुक को डालेंगे और दो बार बनाएंगे सबसे पहले एक, दो फिर एक चेन लेंगे फिर दो बार बनाएंगे एक, और एक, दो तो बस इसे ही हम यहाँ पे कम्प्लिट कर लेंगे इस लाइन में पूरा इस चीज़ को बना लेंगे बहुत ही आसान है जैसा हम पर साथ में बनाएं उसी तरह फिर दूसरा लाइन भी बनाएंगे तीसरा लाइन भी बनाएंगे और जो चौथा लाइन रहेगा वो एक पर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे दिखिए एक पर एक डबल क्रोशिया बनाती चले जाएंगे फिर आउटलाइन हम आउटलाइन भी हम उसी तरह से देंगे दो तीन चेन ले लेंगे दो डबल क्रोशिया और एक दो तीन तीन के बाद वीचो भीच में हुक को डालेंगे और यहां पर बंद करेंगे फिर से ती पट्टा हम तयार कर लेंगे बहुत ही सरल है बनाना इसके पहले वी जो हमारे वीडियो को लगातार देख रही है हमेशा देखती है परडे उनको ये डिजाइन समझ में आ गया होगा और जिनको नहीं समझ में आया है ये दूपट्टा का लिंक हम सेयर कर देंगे आप उहां स देखकर बना सकती है यहां सिर्फ हम आप लोगों को लंबाई बतलाए चावडाई बतलाए है लंबाई चावडाई जैसा की देखे इस पर लंबाई हम इसके पहले फर्स्ट वीडियो पर डाल चुके हैं जो मातारानी का लहंगा था उस पर हम डाल चुके हैं लेकिन फिर स यहां चलिए बतला देते हैं इसका लंबाई है टोटल 9 इंज और इसका यह चौडाई है आपको 2 इंज और इसके बाद यह यहां पे हम बनाए हुए हैं तो यह तो समच पे आ गया अब देखिए अब इनका यह दूपटका बनाएंगे अपने क्रिशना जी का यह पटका ब यह 9.5 इंच रखिए लंबाई है इनका और साथ में बीच में हम यहां पे एक फूल डाले हुए है यहां पे एक फूल डाले हुए है तो चलिए अब हम इसे बतलाते हैं किस तरह से यह बना हुआ है इसके लिए हम 5 चेन ले लेते हैं एक दो तीन चार पांच और एक चेन एक्स्ट्रा ले लेंगे अब देखिए अब हमें क्या करना है यहां से यहां पे एक दो तीन तीन के बाद चौथा अस्तान पर हुप को डालेंगे और डबल कुरुशिया बनाएंगे इस पे हमें डबल कुरुशिया बनाना है एक दो अ अब देखिए यहाँ पर हम तीन डाले हुए हैं यह डबल कुरुसिया यहाँ पर तीन तीन दो चेन तीन यानि छे डबल कुरुसिया अगर आप इसका चवडाई कम रखना चाहते हैं तो दो दो डबल कुरुसिया आप डाल सकते हैं यहाँ पर हम तीन तीन डाले हुए हैं तो एक, दो और एक, तीन, तीन डबल कुरूशिया हो गया, अब इसके बाद एक चेन लेंगे, फिर से इसी अस्थान पर तीन डबल कुरूशिया बनाएंगे, एक, दो, और ये रहा, तीन, तीन हो गया, अब फिर से देखिए में क्या करना है, यहां जो लास्ट चेन आपको और एक डबल कुरूशिया तयार कर लिजिए, एक लाइन हो गया, अब एक, दो, तीन, तीन चेन ले लिए, पलट लेंगे, पलटने के बाद फिर से बीचो बीच में हुक को डालेंगे, यहां पर, बीचो बीच में हुक को डालेंगे, और तीन डबल कुरूशिया एक, दो, तीन, अब बल लेंगे और सबसे लाश्ट जो यहां पे है तीन जो हम चेन लिए वे थे वहां पे हुक को डालेंगे और इस तरीके से एक डबल कुरुसिया बनाएंगे दूसरा लाइन हो गया हमारा कंप्लीट अब एक, दो, तीन, तीन चेन ले लिए फिर से हम यहां पे हुक को डालेंगे और तीन डबल कुरुसिया बनाएंगे एक, दो, तीन, बीच में एक चेन लेंगे फिर से तीन डबल कुरुसिया बनाएंगे एक, दो, तीन फिर से यहाँ पे हुक को डालेंगे और एक डबल कुरूसिया बनाएंगे फिर से एक, तो, तीन, तीन चेंड ले लिया इसी तरह हमें भुनते चले जाना है देखिए या आपका इस तरह से आएगा इसे हमें कितना लाइन में भुनना है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दर्श, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सुल्ला यहाँ पे हम सुल्ला बनाए हुए हैं आप देख लें आपको इस पे लंबाई कितना चाहिए उस अनुसार आप यहाँ पे यह सुल्ला जो लाइन है इसमें आप घटा सकते हैं या बढ़ा सकते हैं तो चलिए यह हम पहले कंप्लीट कर लेते हैं फिर आप लोगों को बतलाएंगे इसका आउट लाइन यहाँ किस तरह से डाले हैं और इस पे हम आप लोगों को फ्लावर बतला देंगे यह वाला तो फिर चलिए सबसे पहले इसे बना कर कंप्लीट करते हैं इस तरह से देखिए इसे हम लबाई में बना कर कंप्लीट कर लिए अब हमें क्या करना है दूसरा कलर का ऊंड लेंगे और किसी भी अस्थान से जोड लेंगे अगर आप इस साइड से जोडना चाहते हैं तो इस तरप से भी जोड सकते हैं यहाँ देखिए हम इधर से ही हम बतलाते हैं सबसे पहले तो यहाँ पर जोडेंगे इस तरीके से और यह तीन का एक करते हुए हम इस पे बनाते चले जाएंगे देखिए यह तीन का एक करते हुए हम यहाँ तक बना लिये अब हमें क्या करना है बल लेना है बल लेने के बाद बल लेने से पहले हमें यहाँ इसमें भी कंप्लिट करना है तो यह रहा फिर एक और लेंगे और एक और लेंगे अब दीखिए अब हमें क्या करना है यहां हुक को डालेंगे और छे बार हम इसी तरह डबल कुरूसिया बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे यह हो गया अब यहां पे यहां पे ले लेंगे रूप को और इस तरह से जोड़ते हुए इस तरफ का भी पूरा लाइन हम कम्प्लीट कर लेंगे इसका जो आउट लाइन है देखिए इस तरीके से यह हो गया अब देखिए अब हमें करना क्या यह तो हम कम्प्लीट करेंगे यहां से यहां तक फिर इस तरफ भी छे यहां पे डबल कुरूसिया बनाएंगे और इसे यहां से यहां तक कम्प्लीट करके लेते आएंगे अब हमें क्या करना है बीच में जो हम आप लोगों को बतलाएगी फ्लावर बतला देंगे तो चलिए हम फ्लावर आप लोगों को यहां पर बतला देते हैं बीचों बीच में हुक को ले जाएंगे और यहां उनको जोड़ेंगे चेन लेंगे दो, तीन, चार, पांथ, छे, साथ, आठ, नौ, दर्स, एक ग्यारा एक ग्यारा चेन हम यहां पर ले लिए अब बल लेंगे, एक, दो, तीन, तीसरा चेन पर हुक को डालेंगे और पांच डवल क्रोसिया बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, और यह रहा, पांच फिर से अगला चेन पर हुक को डालेंगे और पांच डवल क्रोसिया बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, फिर से अगला पे हुप को डालेंगे, चार बार हमें इसी तरह बनाना है, चार चेन से, अलग अलग छेन से हम बना रहे हैं, देखिए, अलग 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 चेन से बना रहे हैं, तो इस पे भी हम पाँच डबल कुरूशिया तयार कर लेते हैं दो, तीन, चार, पाँच अगला चेन से पाँच डबल कुरूशिया एक, दो, तीन, चार, पाँच जब एक हम इस तरह से ले लिए, अब उन को हम कट कर लेंगे उन कट कर लेंगे, इसके बाद देखे हमें क्या करना है इसे हम इस तरह से घुमाएंगे इसे यहाँ गोल गोल इस तरीके से घुमा लेंगे देखिए और जो हम उन कट करेंगे ये इसी से हम सील लेंगे चारो तरफ सीलने के बाद में चारो तरफ सील लेंगे और यहाँ पे एक प्यारा सा मुती डाल देंगे तो आपका बन कर तयार हो जाएगा जैसा की देखिए इस पे है जैसा की देखिए आपको इस पे है आपका ये पठका बन गया, ये दुपठा बन गया, चुन्री मातरानी का बन जाएगा, और ये काना जी का, यानि कृष्णा जी का, ये कुर्ता बन जाएगा, तो इस वीडियो में हम आप लोगों को बस इतना ही बतलाए हुए हैं, उमीद करते हैं कि आप लोगों को अच्छ लगा या नहीं लगा तो फिर चली मिलते हैं अगले वीडियो में